जिसके पास भी DRONE है, अब उन्हें अपने DRONE का रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी होगा। बिना रजिस्ट्रेशन के आप DRONE मिला तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। केंद्रीय विमानन मंत्रालय ने DRONE रखने और उड़ाने वाले सभी लोगों से कहा है कि वो 31 जनवरी तक रजिस्ट्रेशन करा ले। दरअसल 14 जनवरी से रजिस्ट्रेशन भी हो चुका है। आपको बताते चलें कि अमेरिका ने ईरान पर DRONE से हमला किया था, जिसके बाद से अब भारत ने कदम उठाया है। विमानन मंत्रालय की ओर से इस सिलसिले में एक पब्लिक नोटिस भी जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि सरकार की जानकारी में आया है कि कुछ DRONE और DRONE संचालक हैं जो सीएआर यानी सिविल एविएशन रिक्वायरमेंट्स के मानकों को पूरा नहीं करते हैं। सिविल DRONE और DRONE संचालकों की पहचान करने के लिए स्वैच्छिक घोषणा का मौका दिया जा रहा है। DRONE रखने वाले हर व्यक्ति को 31 जनवरी 2020 तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया को पूरा करना होगा, यानी कि रजिस्ट्रेशन होगा तो ही DRONE उड़ेगा। बिना रजिस्ट्रेशन के आप DRONE नहीं रख सकते हैं। बताते चले कि रजिस्ट्रेशन आप 31 जनवरी तक करा सकते हैं और उसके लिए आप वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट बनाई गई है और आप ऑनलाइन भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। 31 जनवरी तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, यानी कि रजिस्ट्रेशन नहीं तो DRONE भी नहीं, रजिस्ट्रेशन होगा तो ही DRONE उड़ पाएगा। 31 जनवरी 2020 तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया को पूरा होना करना पड़ेगा, उसके बाद ही कोई व्यक्ति DRONE को उड़ा सकता है। तो आप रजिस्ट्रेशन के लिए वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। 31 जनवरी 2020 इसकी लास्ट डेट है। और हमारे साथ रिटायर्ड कर्नल दिनेश नैन जी जुड़ गए हैं। दिनेश जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। ये काफ़ी अच्छी पहल है क्योंकि काफ़ी समय से जिस तरीके से ड्रोन्स को देखकर खतरा बना हुआ था चारों तरफ, अब वो इससे थोड़ा कम हो पाएगा। क्या कहेंगे आप?
डेफिनेटली देखिए, ये जो हमारा डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन है उसके लिए एक प्रॉब्लम बनी हुई थी, क्योंकि जिस प्रकार से जो हमारे पड़ोसी देश हैं वो इसका गलत इस्तेमाल टेररिज्म या ड्रग ट्रैफिकिंग के लिए करना शुरू कर दिया था, तो लिहाजा इतने महंगे भी नहीं होते हैं ये जो आप ड्रोन्स हैं, ज्यादा महंगे तो होते नहीं है, इस, इसलिए इनको कैसे कंट्रोल किया जाए उसके बारे में 2018 के अंदर एक रजिस्ट्रेशन पॉलिसी बनाई गई थी, जिसके लिए अभी लास्ट डेट दे दी गई है कि 31 दिसंबर तक सबको रजिस्ट्रेशन कराना है, जिसके अंदर आपको अपना DRONE एक्नॉलेजमेंट नंबर लेना होगा, यानी डैन होता है वो लेना है, ओनरशिप एक्नॉलेजमेंट नंबर उसके बाद आपको दिया जाएगा और आप उसके बाद ही इन ड्रोन्स को ऑपरेट कर पाएंगे।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा, इसके अंदर इन्होंने अलग अलग कैटेगरी भी बांट दिया है कि भाई आपको रेड जोन यानी कि जो एरिया आपके मिलिट्री एरिया और इंटरनेशनल एयरपोर्ट या बॉर्डर्स के पास में है हमारे देश के, वो रेड जोन में आप फ्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद कुछ एरिया डिवाइड कर दिए येलो जोन के अंदर, जिसमें आपको परमिशन लेके, यानी कंट्रोल जोन हो गए, परमिशन लेके आप अपने DRONE उड़ा सकते हो। और बाकी बचा हुआ होगा ऑटोमेटिक परमिशन वाला, यानी उसमें आपको परमिशन नहीं लेनी है अगर 50 मीटर तक आपका DRONE उड़ना है तो। तो इस प्रकार से जो है इसको एक आगे इसमें और भी रूल्स बनेंगे, जो भी प्रॉब्लम्स आएगी, लेकिन इनिशियल स्टेज के ऊपर मुझे लगता है कि इन ड्रोन्स के अंदर रजिस्ट्रेशन करके जो सिक्योरिटी का प्रॉब्लम आ रहा था उससे निपटने की तैयारी की गई है।
जी बिल्कुल दिनेश नयन जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो यकीनन रजिस्ट्रेशन के बाद से सिक्योरिटी को लेकर सभी चीज़ें जो हैं वो ठीक होती नजर आएंगी और जिस तरीके से बार-बार DRONE के देखे जाने पर एक खतरा मंडराता हुआ दिखाई देता है, उन सभी स्थितियों पर लगाम लग सकेगी। रजिस्ट्रेशन होना अब ज़रूरी हो गया है। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन है तो ही आप DRONE उड़ा पाएंगे। तो बता दें कि रजिस्ट्रेशन होगा तो ही DRONE उड़ पाएगा, बिना रजिस्ट्रेशन के आप DRONE नहीं रख पाएंगे। सुरक्षा के लिहाज से अब ये रजिस्ट्रेशन जरूरी कर दिया गया है। 31 जनवरी तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन भी आप करा सकते हैं। केंद्रीय विमानन मंत्रालय ने ये एक अहम कदम उठाया है सुरक्षा को देखते हुए, जिस प्रकार से इससे पहले काफी समय से DRONE बार-बार देखे जा रहे थे।